हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी से शेयर करने वाली हूँ रमज़ान स्पेशल अनार का बहुत ही healthy juice. इसे आप घर पे बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं और ये बहुत ही झटपट से बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए देर नहीं करते हैं और इसे बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए घंटी को ज़रूर दबाएँ ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। anar ka juice बनाने के लिए मिक्सर में डालेंगे दो कटोरी अनार का दाना। इतना अनार का दाना तीन बड़े साइज के अनार से निकाली हूँ मैं। अब इसमें तीन बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ साथ डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच काला नमक। एक प्याला आइस क्यूब डालकर इसे पल्स पे पीस लेंगे। ध्यान रहे, अनार का हम लोगों का सिर्फ जूस निकालना है, इसका बीज नहीं पीसना है। यहाँ पे अनार बिल्कुल अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुका है। इसे हम लोग छन्नी में छान लेंगे। ऐसे ही और भी रेसिपीज देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पे अनार का जूस अच्छी तरह से छन चुका है। इसका जो बीज बचा हुआ है आप इसे सुखाकर इसका अनारदाना बना सकते हैं। तो इसे हम लोग साइड में रखेंगे और चलते हैं जूस को सर्व करने के लिए। एक गिलास में चार से पाँच आइस क्यूब डालेंगे। अब इसमें anar ka juice डालेंगे। ऊपर से एक चुटकी काला नमक डालकर इसे कंप्लीट करेंगे। तो लीजिए जी, यहाँ पे ठंडा ठंडा अनार का healthy juice बनके तैयार हो चुका है। तो आप भी इस रमज़ान में इसे इफ्तार के समय ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, जाते जाते चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.